ओके स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हम लोग बात कर चुके हैं स्ट्रक्चर ऑफ पोलन ग्रेन, परागकण की संरचना। एक बार रिपीट करता हूँ किस प्रकार से परागकणों का निर्माण होता है और उसकी क्या स्ट्रक्चर होती है। देखिए, सबसे पहले माइक्रोस्पोर मदर सेल्स एमएमसी क्या बनाती है, मियोसिस के थ्रू फोर माइक्रोस्पोर। ठीक है, बार बार रिपीट हो रही है ये चीज। चार पर माइक्रोस्पोर यानी कि लघु बीजाणुओं का निर्माण होता है। ये चारों माइक्रोस्पोर जो है वो एक टेट्राड फॉर्म के अंदर जो है वो अरेंज होते हैं, चतुष्क के रूप में व्यवस्थित होते हैं। ये जो माइक्रोस्पोर है वो मेल गैमेटोफाइट की क्या है, फर्स्ट सेल है, यानी कि प्रथम कोशिका है नर युग्मकोद्भिद की। इसी माइक्रोस्पोर से जो है वो क्या बनेगा, नर युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है। देखिए, ये चारों माइक्रोस्पोर जो है वो टेट्राड के अंदर आपस में जुड़े रहते हैं। जैसे ही माइक्रोस्पोर अलग-अलग होंगे, जैसे ही चारों माइक्रोस्पोर अलग-अलग हो जाते हैं, इनका डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है, ये तेजी से वृद्धि करते हैं और ये क्या बना लेते हैं, परागकण का निर्माण कर लेते हैं। परागकण की संरचना कैसी थी वो हमने देखी थी। दो लेयर्स प्रेजेंट होती है। आउटर जो लेयर होती, ये तो है इनर लेयर, इंटाइन कहते हैं जिसे, अंतःचोल, और इसके बाहर की ओर एक कह सकते हैं खुरदरा रफ सरफेस वाला जो है वो आवरण उपस्थित होता है। इसको क्या कहा जाता है, एक्साइन, एक्साइन कहा जाता है। बाह्य चोल और अंतःचोल। एक्साइन जो है वो किससे बना होता है, स्पोरोपोलेनिन से बना होता है। और जो इंटाइन है वो किससे बना होता है, पेक्टोसेल्यूलोज से निर्मित होता है। और इसके अंदर उपस्थित होता है एक न्यूक्लियस। ठीक है, ये संरचना किसकी बनती है, पोलन ग्रेन की, यानी कि जो माइक्रोस्पोर है इसी से परागकण विकसित होंगे और इन्हीं परागकणों से क्या बनेगा, मेल गैमेटोफाइट बनेगा। कैसे बनता है मेल गैमेटोफाइट, इस परागकण से। इसकी बाहर की जो लेयर होती है इसके अंदर थ्री जर्म पोर्स यानी कि तीन जनन छिद्र भी उपस्थित होते हैं। ठीक है, इन जनन छिद्रों से क्या बनती है, पराग नलिका का निर्माण होता है, जो कि मेल गैमेट्स को, नर युग्मकों को ओव्यूल्स तक पहुंचाने का काम करेगी। तो वो हम आगे देखेंगे उसका डेवलपमेंट। तो देखिए, ये बन गया आपके पोलन ग्रेन। ठीक है, अब इस पोलन ग्रेन का, या इसे अपन माइक्रोस्पोर भी कह सकते हैं, पोलन ग्रेन और माइक्रोस्पोर ये दोनों कह सकते हैं कि एक सिमिलर स्टेज है, बस इसके आउटर में जो है वो कुछ कोटिंग हो जाती है जिससे इसकी स्ट्रक्चर में थोड़ा बहुत चेंजेज आ जाता है। जैसे ही टेट्राड से अलग होंगे फिर उसके अंदर डेवलपमेंट होगा और उसके बाहर जो है वो लेयर्स बनना शुरू हो जाती है, है माइक्रोस्पोर फॉर्म के अंदर ही। ठीक है, अब क्या होगा, ये जो पोलन ग्रेन बना है, इस पोलन ग्रेन का आगे डेवलपमेंट होगा और मेल गैमेटोफाइट का निर्माण होगा। मेल गैमेटोफाइट का जो निर्माण है वो दो स्टेज के अंदर यानी कि दो अवस्थाओं के अंदर पूरा होता है। स्टेज फर्स्ट, जो स्टेज फर्स्ट है वो क्या है? बिफोर पॉलिनेशन, यानी कि परागण से पहले, और जो स्टेज सेकंड है वो कंप्लीट होती है आफ्टर पॉलिनेशन। आफ्टर पॉलिनेशन। तो मेल गैमेटोफाइट का जो निर्माण है वो दो अवस्थाओं में पूरा होता है, एक बिफोर पॉलिनेशन और एक आफ्टर पॉलिनेशन, यानी कि परागण से पहले और परागण के बाद में। तो सबसे पहले हम स्टेज फर्स्ट की बात करें, बिफोर पॉलिनेशन, परागण से पहले क्या होता है। देखिए, परागण से पहले जैसे ही माइक्रोस्पोरेंजियम फटेगी, लघु बीजाणुधानी का स्फुटन होगा, उससे ये सारे परागकण जो है वो क्या हो जाएंगे, हवा में निकल जाते हैं। तो स्फुटन से पहले भी या स्फुटन के बाद भी जो है वो परागण से पहले की क्रिया ही होगी। तो इसके अंदर क्या होगा, ये जो न्यूक्लियस है वो क्या करेगा, माइटोसिस डिवीजन करेगा, यानी कि समसूत्री विभाजन करेगा। और इसके समसूत्री विभाजन से जो इसका न्यूक्लियस है यानी कि माइक्रोस्पोर या पोलन ग्रेन का जो न्यूक्लियस है वो टू अनइक्वल पार्ट के अंदर क्या हो जाता है, डिवाइड हो जाता है, दो अनियमित आकृतियों के अंदर विभक्त हो जाता है और दो अवस्थाएं बनती है, यानी कि दो केंद्रक बनते हैं, एक बड़ा केंद्रक बनेगा और एक छोटा केंद्रक बनेगा। जो बड़ा केंद्रक बनता है, लार्ज न्यूक्लियस है, उसको तो हम कहते हैं वेजिटेटिव न्यूक्लियस, यानी कि कायिक केंद्रक कहा जाता है। और जो छोटा केंद्रक बनता है, स्मॉल न्यूक्लियस बनेगा, उसे हम कहेंगे जर्म न्यूक्लियस, यानी कि जनन केंद्रक का निर्माण हो जाता है। जैसे ही ये दोनों न्यूक्लियस अलग होंगे, इन दोनों न्यूक्लियस के बीच के अंदर एक वॉल फॉर्म होना स्टार्ट हो जाती है, एक भित्ति का निर्माण हो जाता है। भित्ति का निर्माण हो जाने से दोनों केंद्रक अलग-अलग कोशिकाओं के अंदर विभक्त हो जाते हैं और जो बड़ी कोशिका बनती है उसको तो कहा जाता है वेजिटेटिव सेल्स, यानी कि कायिक कोशिका, और जो छोटी कोशिका बनती है उसे क्या कहा जाता है, जनन कोशिका या जर्म को सेल्स कहा जाता है। ठीक है, वेजिटेटिव न्यूक्लियस सॉरी वेजिटेटिव सेल्स जो है वो क्या करेगी, पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन करेगी, यानी कि पॉलन ट्यूब का निर्माण करती है। और जो जनन कोशिका है वो क्या करती है, मेल गैमेट्स का निर्माण करती है, नर युग्मकों का निर्माण करेगी। तो देखते हैं इसका प्रोसेस। सबसे पहले हम देखते हैं similarities and difference between vegetative cells and germ cells, यानी कि कायिक कोशिका और जनन कोशिका के अंदर क्या-क्या समानताएं हैं और क्या-क्या असमानताएं हैं, वो हम दोनों के, दोनों के बीच में देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं वेजिटेटिव सेल्स की। जो कायिक कोशिका है उसके अंदर क्या समानता है, देखिए एक तो इसका साइज कैसा होगा, लार्ज साइज होगा, आकार बड़ा होगा, और इसका जो शेप है वो या तो स्फेरिकल शेप होगा या इर्रेगुलर शेप होगा। तो स्फेरिकल्स भी हो सकती है और इर्रेगुलर भी हो सकती है, यानी कि गोलाकार और अनियमित आकृति की हो सकती है। और इसके अंदर जो है वो साइटोप्लाज्म बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। और बात करें कि इसके अंदर आरएनए प्लस प्रोटीन उपस्थित होता है, आरएनए की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है और इसके साथ में इसमें प्रोटीन भी उपस्थित होती है और इसके अंदर डीएनए उपस्थित होता है, डीएनए भी हो सकती है। और इसके अंदर सेल ऑर्गन्स भी जो है वो सारे प्रेजेंट होते हैं। और इसके अंदर सेप वैक्यूल्स, रसधानियों का निर्माण भी हो जाता है, जिससे इसका आकार क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है। और ऐसा माना जाता है कि इस वेजिटेटिव सेल से ही क्या बनती है, पॉलन ट्यूब जर्मिनेट होती है और उसी पॉलन ट्यूब से जो है वो मेल गैमेट्स ओव्यूल्स तक पहुंच पाते हैं। तो ये तो हो जाएगी आपके वेजिटेटिव सेल्स, यानी कि कायिक कोशिका, स्फेरिकल्स इरेगुलर शेप के अंदर हो सकती है, आरएनए और प्रोटीन्स जो है वो इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं और डीएनए भी इसके अंदर उपस्थित होगा। नेक्स्ट बात करते हैं जर्म सेल्स, यानी कि जनन कोशिका। जर्म सेल्स जो होती है वो वेजिटेटिव सेल्स के कंपैरेटिवली क्या होगी, छोटी होगी, यानी कि इसका जो साइज है वो क्या होगा, छोटा होगा। बट इसकी जो शेप है वो पहले तो होती है लेंटिकुलर शेप, यानी कि लेंस की आकृति की, मसूर के दाल की आकृति की जो है वो इसकी संरचना होती है, लेकिन बाद में ये कैसी हो जाती है, ये स्फेरिकल हो जाती है, यानी कि गोलाकार हो जाती है। पहले जो है वो इसकी शेप लेंस के जैसी होगी और बाद में इसकी जो शेप है वो गोलाकार हो जाती है। और ये जो जनन कोशिका है ये स्पिंडल फॉर्म में, स्पिंडल शेप्ड कह सकते हैं, तर्कुरूपी कह सकते हैं। यानी कि जो जर्म सेल्स होती है इसकी जो डिज़ाइन है वो कुछ स्पेशल होती है और इसकी डिज़ाइन की वजह से ही, इसकी शेप और साइज़ की वजह से ही जो है ये पॉलन ट्यूब के अंदर इजीली जो है वो क्या कर सकती है, मूव कर सकती है। जर्म सेल्स के अंदर साइटोप्लाज्म की जो क्वांटिटी है वो वेजिटेटिव सेल्स के कंपैरेटिवली क्या होती है, कम होती है, बट इसके सारे सेल ऑर्गन्स जो है वो क्या होते हैं, डेवलप्ड होते हैं। ठीक है, तो इसके अंदर साइटोप्लाज्म की मात्रा कम होगी, इसमें साइटोप्लाज्म ज़्यादा होगा। बस ये इसका एक डिफरेंस हो सकता है। और क्या डिफरेंस है, बात करें कि जो आरएनए है वो जर्म सेल्स के अंदर कम होगा, यानी कि आरएनए की जो क्वांटिटी है वो वेजिटेटिव सेल्स के अंदर ज़्यादा होती है और जर्म सेल्स के अंदर क्या होती है, लेस होती है, कम होती है। बट जो डीएनए है वो दोनों के अंदर क्या होता है, इक्वली डिवाइडेड होता है, समान रूप से उपस्थित होता है। डीएनए की मात्रा दोनों कोशिकाओं के अंदर क्या होगी, समान होती है। ठीक है, वेजिटेटिव सेल्स ये तो बाद में क्या हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी, यानी कि नष्ट हो जाती है, और जर्म सेल्स जो है वो फिर से आगे डिवाइड करेगी और क्या बनाएगी, मेल गैमेट्स का निर्माण करती है, नर युग्मकों का निर्माण कर लेगी। ठीक है, तो ये तो हो जाएगा आपके वेजिटेटिव सेल्स और जर्म सेल्स। तो अभी हम बात कर रहे थे बिफोर पॉलिनेशन। देखिए पॉलन ग्रेन के अंदर, माइक्रोस्पोर के अंदर कह सकते हैं कि द्विकोशिकीय अवस्था उत्पन्न हो जाती है, डबल सेल्स जो है वो बन जाती है। अब जो पॉलन ग्रेन है वो कह सकते हैं कि मैक्सिमम एंजियोस्पर्मिक प्लांट के अंदर इसी डिप्लॉयड सेल कंडीशन के अंदर ही क्या होते हैं, पॉलिनेट होते हैं, परागित हो, पराग कह सकते हैं, परागण होता है इनका। सामान्यतया द्विकोशिकीय अवस्था में ही इन पराग कणों का परागण होता है, यानी कि अंकुरण से पहले ये वर्तिकाग्र पर इसी द्विकोशिकीय अवस्था के अंदर ही पहुंचते हैं। तो ये तो आपकी स्थिति होती है क्या, बिफोर पॉलिनेशन, परागण से पहले। जैसे ही परागण हो जाता है, जैसे ही परागण हो जाएगा, यानी कि परागकण जो फीमेल सेक्स ऑर्गन है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, वहाँ पर पहुँच जाएंगे। लाइक एज हम बात कर लें कि स्टिग्मा पर पहुँच जाते हैं, और स्टिग्मा की सरफेस जो होती है वो कैसी होती है, स्टिकी सरफेस होती है, चिपचिपी सतह होती है, जहाँ पर ये परागकण आसानी से चिपक जाते हैं। और स्टिग्मा की सरफेस से ये न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करके क्या हो जाते हैं, जर्मिनेट हो जाते हैं। जर्मिनेट होने पर ये जो वेजिटेटिव सेल्स है ये जर्म पोर्स के थ्रू, जनन जनन छिद्रों के द्वारा क्या बनाती है, ये बनाएगी आपके पॉलन ट्यूब, पराग नलिका का निर्माण शुरू कर देती है।
पराग नलिका का निर्माण होगा। जैसे ही पॉलन ट्यूब बनेगी, अब वेजिटेटिव सेल्स का तो काम खत्म हो गया, पॉलन ट्यूब बनाने का काम था, पॉलन ट्यूब बन जाएगी और अब उसका डेवलपमेंट जो है वो आगे होता रहेगा। और जैसे ही पॉलन ट्यूब बन जाती है, जर्म सेल्स जो है वो निकल करके कहाँ आ जाती है, पॉलन ट्यूब के अंदर आ जाती है, पराग नलिका के अंदर प्रवेश कर जाती है। और जैसे ही जर्म सेल्स पराग नलिका के अंदर प्रवेश करेगी, फिर से क्या होगा, माइटोसिस डिवीजन होगा, समसूत्री विभाजन होगा। सपोज मान लीजिए ये जो जर्म सेल्स है वो अब कहाँ एंटर कर गई, पॉलन ट्यूब के अंदर एंटर कर गई, साथ में कुछ साइटोप्लाज्म जो है वो भी इसके साथ में एंटर कर जाएगा। और ये जो जर्म सेल्स है ये माइटोसिस डिवीजन के थ्रू टू कह सकते हैं कि पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो जाती है, यानी कि टू गैमेट्स बना लेती है, दो युग्मकों का निर्माण हो जाता है। यानी कि जनन कोशिका जो है वो पराग नलिका के अंदर, सामान्यतया सभी आवृतबीजी पादपों के अंदर जनन कोशिका का विभाजन जो है वो पराग नलिका के अंदर होता है। कुछ प्लांट ऐसे हैं जैसे कि होलोप्टेला है या पोर्चुलाका है, इन प्लांट के अंदर जो है वो पॉलन ट्यूब से पहले यानी कि जनन कोशिका के अंदर जो है वो डिवीजन, समसूत्री विभाजन जो है वो पॉलन ट्यूब के अंदर ना होकर के माइक्रोस्पोर के अंदर ही होता है। बट मोस्टली एंजियोस्पर्मिक प्लांट के अंदर जो जर्म सेल्स का डिवीजन है वो कहाँ होगा, पॉलन ट्यूब के अंदर होता है। मैंने कुछ एग्जांपल बताए जैसे कि होलोप्टेला है, बंदरबाटी कहते हैं जैसे, और पोर्चुलाका है। इन प्लांट के अंदर जो है वो जर्मिनेशन जो है वो पहले होता, मतलब जनन सेल्स का जो जर्म सेल्स का जो डिवीजन है वो क्या होगा, माइक्रोस्पोर के अंदर होगा। ठीक है, ये हम बात कर रहे हैं सेकंड स्टेज की जो आफ्टर पॉलिनेशन है। पॉलिनेशन हो गया यानी कि परागकण जो है वो स्टिग्मा पर पहुंच गए, अब उसके बाद में सेकंड स्टेज स्टार्ट हो गई है। ये स्टिग्मा सरफेस से कुछ न्यूट्रिएंट्स ऑब्जर्व करेंगे, पॉलन ट्यूब डेवलप्ड होगी, ये पॉलन ट्यूब स्टाइल के अंदर स्टिग्मा से होते हुए स्टाइल के अंदर एंटर करेगी। नेक्स्ट जब, जब बात करेंगे अभी टॉपिक के अंदर तो उसके अंदर आपको ये चीज़ समझ में आएगी। तो जैसे ही ये पॉलन ट्यूब डेवलप्ड होगी, जर्म सेल्स जो है वो इसके अंदर आ जाती है। अब जर्म सेल्स के अंदर माइटोसिस डिवीजन हुआ, टू मेल गैमेट्स का जो है वो फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है, निर्माण हो जाता है। और जैसे ही दो नर युग्मकों का निर्माण होगा, ये जो दो नर युग्मक बनते हैं ये कैसे होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं, नॉन फ्लैजिलेटेड होते हैं, यानी कि ये अगतिशील है, अकसाबिक संरचना होती है और इनकी जो शेप है, आकृति है, वो कह सकते हैं कि वर्मीफॉर्म या कह सकते हैं कि स्पिंडल शेप के अंदर होती है, जिसके कारण ये पॉलन ट्यूब के अंदर आसानी से जो है वो मूव कर सकते हैं, गति कर सकते हैं और आगे ओव्यूल्स तक पहुंच पाते हैं। ठीक है, तो ये जो पूरा प्रोसेस था, ये पूरा प्रोसेस क्या होता है, Development Of Male Gametophyte का प्रोसेस पूरा होता है। ठीक है, अब यहाँ तक जो है वो अपना मेल गैमेटोफाइट का पार्ट जो है वो पूरा हो गया। जो सेकंड चैप्टर है अपना मेल एंड फीमेल गैमेटोफाइट, जिसके अंदर मेल गैमेटोफाइट का जो डेवलपमेंट है वो इसके अंदर जो है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बात करेंगे फीमेल गैमेटोफाइट्स की, यानी कि अभी तक जो मेल गैमेटोफाइट बन गए हैं, ठीक है, मेल गैमेटोफाइट से मेल गैमेट्स भी बन गए। ये जो दो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है ये क्या बन जाते हैं, मेल गैमेट्स, नर युग्मकों का निर्माण हो जाता है। हमने स्टार्टिंग के अंदर बात की थी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए, तो जो लैंगिक जनन होता है उसके लिए आवश्यक शर्त क्या है, दो युग्मकों का निर्माण होना जरूरी है। तो जो मेल गैमेट्स है, मेल युग, नर युग्मक है, उनका तो निर्माण यहाँ पर हो जाता है। अब जो फीमेल गैमेटोफाइट्स है या जो फीमेल गैमेट्स है उसका फॉर्मेशन जो है वो हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।